9 अगस से एम्स में भरती पूर वित्त मंत्री अरुन जेटली का हाल जानने के लिए शुकरवार देर राद भाजपा के कई आला नेता एम्स पहुंचे थे आपको बता दे इनसे पहले राश्टपती रामनाथ कोबिन ने भी एम्स जाकर अरुन जेटली का हाल जाना गौर तलब है कि आरुन जेटली इस वक्त ICU में भरती हैं और उनकी हालत नाजुक बनी हुई है रात करीब साड़े दस बजे उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगिया दित्तिनाद भी आरुन जेटली से मिलने एम्स पहुंचे थे ग्रह मंत्री आमिट शाह और केंद्रे स्वास्त मंत्री डॉक्टर हर्शवर्दन भी जेटली से मिलने के वास्ते एम्स गए थे सूत्रों के हवाले से आई खबर की माने तो जेटली के फेफडों में पानी जमा हो रहा है जिसकी वज़ा से उन्हें सांस लेने में परिशानी हो रही है बताया तो ये भी जा रहा है, बार-बार उनके फेफडों से पानी निकाला जा रहा है लेकिन उनमें फिर से पानी जमा हो रहा है बीते शुकरवार को AIMS की ओर से जो बयान जारी हुआ था उसके मताबिक अरुन जेटली को होमो डाइनेमिकल स्टेबल बताया गया था इसका मतलब है कि उनका ब्लड प्रेशर और पल्स रेट ठीक से काम कर रही है हाला कि पिछले शुकरवार के बाद से AIMS की तरफ से कोई बयान जारी नहीं हुआ है अगर आपको हमारी एक ख़बर जानकारी पूंड लगे तो हमारे फेस्बुक पेज पंजाब केसरी दिल्ली को लाइक कीजिए और अगर आप ये वीडियो हमारे यूटीब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल पंजाब केसरी दिल्ली को सब्सक्राइब कीजिए प्रतीक शर्मा पंजाब केसरी दिल्ली